दिल्ली एनसीआर में सर्दी की शुरुआत हो चुकी है। पहाड़ों पर बर्फबारी के बाद मैदानी इलाकों में भी ठंड बढ़ गई है। दिल्ली में कोहरा और प्रदूषण की समस्या गहराती जा रही है। यूपी के कई जिलों में सुबह और रात को घना कोहरा छा रहा है। दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण के कारण कोहरा और स्मॉग की चादर छा गई है। मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है, जिसका मतलब है कि सुबह और शाम को घना कोहरा छाया रह सकता है। तापमान में लगातार गिरावट जारी है और आने वाले दिनों में और ठंड बढ़ने की संभावना है। 22 नवंबर से तापमान में 3 डिग्री सेल्सियस तक की कमी आ सकती है, जिसके कारण गर्म कपड़ों की आवश्यकता महसूस होगी। मौसम विभाग के अनुसार अगले तीन दिनों यानी 19, 20 और 21 नवंबर को दिल्ली का मौसम साफ रहेगा। हालांकि सुबह और शाम को हल्का से मध्यम घना कोहरा छाया रह सकता है। उत्तर प्रदेश में सर्दी का असर धीरे धीरे बढ़ रहा है। कई जिलों में सुबह और रात के समय घना कोहरा छा रहा है। हालांकि दिन में धूप खिलने से अभी तक ठंड का असर ज्यादा महसूस नहीं हो रहा है। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार नवंबर के अंतिम सप्ताह से तापमान में और गिरावट आ सकती है और कोहरा भी घना हो सकता है। पूर्वी हवाओं में कमी और उत्तरी पश्चिमी हवाओं के चलने से तापमान में दो डिग्री सेल्सियस तक की कमी आ सकती है। फिलहाल उत्तर प्रदेश के अधिकांश जिलों में अधिकतम और न्यूनतम तापमान सामान्य से अधिक है। राजस्थान में सर्दी का असर तेजी से बढ़ रहा है। पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी की वजह से उत्तरी राजस्थान के साथ साथ शेखावाटी क्षेत्र में भी घना कोहरा छा गया है। बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़ के अलावा सीकर, झुंझुनू और चूरू जैसे शेखावाटी के जिले भी कोहरे की चादर से ढके हुए हैं। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दिनों में तापमान में और गिरावट होने की संभावना है। अगले पाँच दिनों में प्रदेश के अधिकांश शहरों का तापमान तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस तक कम हो सकता है। दिन में थोड़ी गर्मी महसूस होती है, लेकिन रातें काफ़ी ठंडी हो गई हैं। माउंट आबू में पिछले तीन दिनों से तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहा है।